प्रवार भाई बहुत बड़ी अवक्ता है बहुत उस दिन भी अच्छे बोले आज भी बहुत अच्छे बोले मंच संचालन किया वाव यहां स्कूल में पढ़ाते भी है मेरे को बताया कि टीचर है आप पैरली बात तो ये भाई ने मेरा बड़ा मान समान किया भाई ने क्या कि आप सब ने किया देखो इतनी बड़ी शंक्या में वैसे तो उस दिन भी मिल wand पात तो इसी भी ओली थी साइवी शर्राव का मनें लागया कि एक बार ओर मिलन WILन का जी है मैं का चलो मैं भी आ लिए और दूसरा बाई ने रुविंदरवन ने सारी बात कह दी कि बाई ये दूसरे अमिद शाह है हर्याना के अमिद शाह है इसलिए परवारी बनाया भाई ता ने बता दू परवारी तो मैं आच लिया परवारी तो कुंडू साब ने कह दिया था वह आड़े 52% जाता है और यूपन जब भी बाटिया आगे परवारी बटता है मेरी दचुटी जे एला कुंडू साबूरी करवाती है उसकी कोई बात है नी मैं फैले भी कारे करता था । आज भी कारे करता हूँ मैं जीवन में कारे करता भाव से ही जीवन में काम करूंगा, यू एन पी पड़ा और यू तो सारी चिज़े आनी जानी चीज है, सरकारे तो आनी जानी चीज हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं है, बाकि आपका प्यार था लगाव था आपने मेरे को बुलाया और मुझे अच्छा लगा आज मैं बहना के भी दर्शन कर लिए उसे बजुर्ग मिले थे बाही मिले थे और संज्योंग हो गया यूवा साथिविया बड़ी संख्या में खड़े हैं और सबसे बड़ी बात है कि इस जगह पे बाक्य में इतनी देर बैठ्था राज्षांथ यार्ड़ी थे वो क लंबा चाल गया सारे भोले बारी बारी भोले और आप सोच रहे जी तो संझे बात इया बोले है और हो नहीं पता णी यूँ करत में तो था लेकिन क्या बात है दन्य वावाजी शोड़ी साम यहां मैं बैठ्था था वाक्य में जो उस दिन राज गुरहना में आए उनमें से एक बजुरुग ने कही थी बात पर एक बार आप आगे देख लो एक बार आपने कही थी बिल्कु सही बात है मेरे द्यान आगी आपने कही थी आपने आगे था आपका मन ऐसा करेगा कि सब कुछ कर दूँ यहाने के बाद आपने यह बात कही थी और मेरा वाक्य मैं यहां बैठ्था था वाक्य ही यह तपो भूमी है किसी ना किसी का तप कोई ना कोई शुद पवित्रा आत्मा का यह वास है जिसके करण यहाने के बाद मन भी लगा हलागी इंट टूंड की जुरूत को नहीं थी हम भी नेचर के नीचे पुदरस के निजदीक रहना सारे पसंद करते हैं इसकी भी जुरूत नहीं थी स्वागत की भी जुरूत नहीं थी और बुक्के भी बाकी एक बात तो मन हूँ पहले तो अपनी मांग रखवा दी गुल्दीप बुक्के दिये इन्हों ने इसके ना यह बुक्के पकड़ी है यह सह वाज आची बड़ी आवाद करें और हमारे मंतरी क्रिशन पुवार बहुत ही सदल और अच्छे आपके पड़ोसी भी है और मैं तो कहूँ बहुत सी रिष्टेदारियां भी इस राणा और यहां बरुबदा अलखे की आफस में है और मैं एक बात और बता दू इमानदारी थे कई तम यह ना सोची हो वाई मैं पूरे ग्यारा बजने से पाच मिन्ट पहले बुटाना पोच लिया था जो तो अपने जस्वीर बालमी की बाई ने रस्ते में रोक लिया किने अभी आ रहे हैं लोग कठे नहीं हुए मैंने आदा गंटा 20 ने अपने दस्तर में बिठा ली मैं तो पूरे ग्यारा बजन में पाच मिन्ट पहले आ दिया था लेकिन अब सिद्धा प्रोग्राम में आया तो बैस नहीं पड़िया उन्हीं तो आराम से बैठके बात करता हुए हमारे एसीपी साब राजवीर जी जो दिली से आया मेरे भाई हैं जो उनके परमित्र हैं उन्होंने बेच जा उनको तो यहां इस हलके के हैं आपके साघ्माण जी हमारे बहुत पुराने साथी हैं सरपएंसा बैठे हैं सारे बैठे हैं एक बात तो है जिस तरह देशवाल जी ने बात सुनाई हो सासू मावाली बाई हो दोई कितनी ना देवर भाभी नी सास जमाई आ ली बाई हो आगया बंगड में गया और उसने कुझा कितनी दोई गाल देओं यही बात सुनाई है यही समझ आई तो उनने पहले तो यह कहा तो उस दिन भी आते युनिवर्स्टिया, इनने और भी कई बाते कहने थी, इसलिए आज यहां बुलागे, आज दिनने नाच्टियाडी बात कर दी, जो डोई कहाने हो, कश्मीर खासा की भी हमारे बीची में आगे, और हमारे यहां भी होया कर रहा कि, जो सबसे लास् दा लिए, हर कोई बात छोड़ी नहीं, मेरे खात्तर से कोई बात इन्होंने छोड़ी कोई नहीं, लेकिन फिर भी मने कुछ न कुछ कहनी पड़ेगी, मैं जरूर कहूंगा, देखो, एक बात मैं पसंद नहीं करता, सीथ भी बात क्या रहा हूं, आपको गुरी भी तो हम ये कर देंगे, वह आप इसका दर्जा कर देंगे, तो बोट दे देंगे, MLA बना देंगे, फलाने के ना भाई, यूँ बात मजिया लिख हो नहीं, मैंने पसंद कोई, सही पूछ चूँता, मैं यहां बैठा हुआ सोच रहा था, लेकिन बीच में बोलना तो ठीक नह जिसने जविंदल वाई ने भी करिए, मैं सोच रहा था, कि चोदरी जैराम जी की पहले प्रतीमा पे मैंने मल्यारपन करा, फिर चोदरी केदार जी की प्रतीमा पे मल्यारपन करा, फिर चोदरी धजयराम जी की प्रतीमा पे मल्यारपन करा, हम जो आज इतने साल बाद भी उनका सम्मान कर रहे हैं, मान कर रहे हैं, उन्होंने इस सोच के कारण तो काम नहीं कर रहा था, कि वह मारा मान समान होगा, इसलिए ये काम करो, उनकी आत्मा थी, शुद आत्मा थी, वो समाज के भले के लिए काम करना चाहते थे, इसका मतब उन्होंने निस्वार्थ काम किया उन्होंने निस्वार्थ काम किया तो इतने साल बाद भी आज हम उनकी प्रसिमा काम मान समान भी करें मल्यारपन भी करें और उनके गीत भी गा रहे हैं और याद भी करें और जो अगर उने स्वारत में करें उनदा काम तो शैद हम आज याद करें उन्दे उनको इसलिए ये काम भी जो यूनिवस्टी आला है या कोई और भी काम है बरोदे अरकेके विकास का भी जो काम है वो अगर स्वारत के लप्ते से करे जाएगा हाँ भई यह ऐलेक्षन आ जजय आगया, बाई-लेक्षन है परची गरेगी, वोट गरेंगै इसलिए काम कर दो भई इसमें कोई सराना नहीं होगी मैं मांता हूँ, हो जाएगी इलेक्षन तक वो लाले चाली बात हो जाएगी और उसके बाद कोई स्राणा नहीं होगी मैं इमान दारी तो जो सोच मुख्य मंत्री जी की है जैसा पुमार साब बता रहे थे देखो आपके गले उतारने में टाइम लगेगा जीतना आप उनने बर्तों गे बीच में आएगा जाएगा बतलाएगा यह मने कोई जाने था संजे बाटिया ने इव आप वरोदा अलके में कहीं चले जाओ हलागी वो बात मने कुंदु साब आडी को मजाक में कही लेकिन सचाई आडी बात यह है कि आप कहीं चले जाओ जिकरा चाल जाता ब्यार वो ठीक है लड़का संजे बढ़िया है सुनता भी है बात भी करता है यह क्या चीज है यही इंसानियत है और निश्वार्थ भाव है तूं किसी के विरोध में कुछ भी बोले जाओ करे जाओ यही बात मैं कहता हूँ हम तो कुछ भी नहीं मैं तो अगर इमानदारी की बात सुचते हो तो मुख्य मंतरी मनोर लाल के मुकावले में सोवें इससे में नहीं हो कई बार यू मने भी मुख्य मंतरी बढ़ा दे दूसरा मुख्य मंतरी बढ़ा दे यू मेरी जो नोकरी मिल रही है इनने भी खो देंगे गितने गितने मुख्यमंत्री बढ़ने के चक्कर में देना सारे घर लोट लिए यू मन भी लुटवा देगा तो बात हो नहीं है बात मैं हासी में कहा रहूं यह बात वो इतने अच्छे इंसान है वो बड़ी है इंसान है और कई वार गाने भी बरोद्दा और बैस्वाल के दो कॉलेज दे दिये क्यों इलेक्शन आगे थे भाई वो दे दिये 15 किलो मेटर के अंदर 15 किलो मेटर के गेरे में पूरे हर्याना में कॉलेज होने चाहिए पहले 20 का था फिर 15 का हो गया उस चक्कर में 11 कॉलेज अभी उन्होंने कठे उस गातन करे 85 पहले कर रखे दे 96 कॉलेज उन्होंने पूरे 6 साल के अंदर पूरे हर्याना में 96 कॉलेज दिये और पिछले 10-12 साल में देख लो तो 75 कॉलेज थे उसका चलो मैं कंपेरिजन भी नी करता किसी की बुराई भी नी करता जिसने जो करा अपने लिए करा समाज के लिए करा उतनी उसकी तराना होती है लेकिन एक बात की मैं सवीकार करता इमान दारी से उसमें महारी कमी भी ला लियो मैं सारी कमी विपक्ष की लगा दूं ये तो बाशन सुन सुन के सब के कान पकली होंगे यो भी आवे दूसरी पार्टी ने गाल दे रहे लेकिन मैं वो काम नहीं करता ना मेरे सबाव में है और सारी पार्टी आने नितावा के साथ मेरा प्रेम भी बहुत है मैं लाड भी करूँ असी मजाग भी करूँ उनसे सारी बात कह लिया करूँ मैं कोई मेरे को किस वो अपनी विचार के साथ है मैं तो कई बार कहता हूँ मैं कई बार दिपंदर उड़ा के दिपंदर उड़ा जी के बारे में कोई पत्रकार पूछने लग जाता है मैं करतो हूँ यह मने तो बड़ी अलाग है, त्टीक आदमी है, कोई गलत तो है नहीं, बड़ी है विचार का ठीक है, उसका मेरा एक फरक है, बजिस तरह हम मोधी जीने पसंद करें, वो रावल ने पसंद करें, इसलिए वो रावल की विचार धरा के साथ है, हम मोधी अले व बाग्की तो सब परिवार 36 बरादरी समाज जो परमातमा ने बढ़ाई वो मानव जाती सब एक ही है और जो धरन सब का बनता हो इंसानियत का बनता है दूसरे के लिए प्रेम रखना दूसरे के लिए आदरबाव रखना अभी हम देखने हैं छोटी छोटी बातों पे सगे भा में भाई आपने लगे आपको विश्वास बन जाए उमीद बन जाए कि भाई यार इस बार इनने मुका देदें संजे ने मुका देदें या बीजेपी ने मुका देदें तो चार इंट फालतू लग जाएंगी काम अच्छे हो जाएंगे इव कोई सरकार बना डाला प्राशन देना चाहता हूं मेरे एक भाई ने बीच में बात करी अब कुमार साहब ने करी उन्हों का भाई जब तक कोई और एंड़ने नहीं बनता मुकहे मंधरी जी ने बात कई है कि भाई मैं व्रृद्दा का मैं बनके काम करूँगा ये बात उन्ने कई है तो बाई पाया कमावू बेटा मिल जाए दूसरी बात एक बात इमानदारी से कहूंगा मैंने मुख्य मंद्री से चल्चा करी जब मेरी जूटी लगी तो मैंने चल्चा करी जी मैं का जी देखो सही पूछो तो मैं रोज 1200-1500 लोगों से मिलता हूं आप कई बार राज गराना में आ जो यह पहले रेस्टा उसमें बैठता था पानी रूपते थे लोग बहुत आते थे अपनी समस्या भी लेके आते थे मैं सूनता भी था बड़े ध्यान से समझता भी था और मैंने जच की वह और इतना पूरा हर्याना बड़ा है लेकिन यहां कोई देखो कोई तो सड़क ठीक पानी की निकास को नहीं पीने का पानी भी ठीक नहीं आड़े तो कहने चलो यहां पर इस परिसर में तो मिठा पानी है बरोदा लिखे के कई गाउम में पीने का पानी भी मिठा नहीं तो मैंने आरो की भी बात करी सारी बात करी और सही बात है कि किसी भी समाज की तरक्की कि किसी भी शेत्र की तरक्की वहां पर जो शिक्षा संस्थान है उन्हीं के साथ से आपकी जाती है अब यहां के बच्चों को जाकर जो पढ़ने के लायक है दूर जाना पड़ता है लेकिन गरीब अपना बच्चा कैसे दूर पढ़ने के लिए बेज़ेगा फोस्टल का भी खर का दर्जा देदो एडिड का दर्जा देदो मैं बहुत ज़्यादा एजूकेशन के बारे में इसलिए भी नहीं जाना था मैं सिंपल ग्रेजुएट हूं लेकिन अपने तजर्बे से बता रहा हूं मैंने उस दिन भी कही कि पांच आदमी जो लाइक पढ़ने वारे हैं उसकी जो नौम्ज हैं वो सारी पूरी करने पड़ती हैं अगर हम मन भी बना ले मालो सरकार मन भी बना ले लेकिन फाइल तो जमा करानी पड़ेगी वो तो सब्सक्राइब आपने करवाई है फाइल करवा देनी चाहिए उनिवर्स्टी एक्ट में जो भी है ठीक है ना अग सारा सेंटर गोर्मेंट का डिपार्डमेंट है जिनके मंतरी रमेश को ख्रयाल जी है तो वो उससे भी रहता है और गवर्नर का भी सीधा सीधा उसके अंदर हाँ M है तो वो सारा का सारा दक्तर रहता आपके अंदर पड़े लिखे डॉक्टर सांगवान जी दी है और थोड़ा सा मुझे पहले आगे कहीं ने बताये भी सही जी अपसका मामला है जी कुछ एक डड़ा वैसे है वैसे कुछ आगे हूँ बात भी बता के थोड़ा ड्रा परदान दाओं तो मैंने उन से कुछ है मैं कहा ऐसे ऐसे आपके यहां से मांग आती है और वो कहते हैं कहता है नहीं मुझे कोई अतराज है निया अगर यूनिवर्स्टी बन जाती है देखो उस आदमी की पीट सुनती है वो आपके साथ जुड़े हूए नहीं जुड़े ह मुझे इस बात का नहीं पता ना मैं बहुत ज़्यादा गहरे नीचे राजनिती में जाता हूँ लेकिन उस व्यक्ती ने भी यही कहा कि मुझे कोई अतराज है यह यूनिवर्स्टी बन जाए एडिट कॉलेज बन जाए कुछ भी बन जाए जिसमें सरकार की सुविदाएं इसके अंदर कोई ना कोई आजे तो एक बार हम पांच लोग मिलके इमानदरी की बात कहता हूं आपको और मैं बिलकुल इसको चुनाओ के नजरीय से नहीं कह रहा है यह आपका हक है आपका हक लेट हो गया आपका हक आपको जल्दी मिलना चाहिए था लेट हो गया लेकिन इमानदर इसे कहता हूं एक अच्छा वकील बनके क्योंकि मैंने अपने मन से बरोदा को जोड लिया है बरोदा हलके को अपने साथ जोड लिया है क्योंकि आदमी एक जीव हो जो हम जीव पालते हैं घर के अंदर पालतू पालते हैं वो भी 10-5 दिन रह जाए ना तो उसका भी मन घर से जाने का नहीं करता सचाई की बात है मैं चाहिए एक महिने से 15 दिन से 20 दिन से या गेड़ महिने से आप लोगों के बीच हूं जितना लोगों को मिला उनकैन को ड्राण आले जीव किसान यूनियन वाड़ों के लिए मेरे को बहुत ड्राया इस किसान यूनियन मैं इसाथ लगता है इसी तरह मैं अमांधरी से कहता हूं मैं ब्रोदाल के से मेरा जुडाव हो गया। पाइटी का कारे करता हूं ड्यूटी लगाई है एक आप से जुडाव होने के कार है मैं इस बार कार है सरकार तो यही रहनी है बदलने ही नहीं एक बार हमने दिल खोल के वोट दी है 15 साल एक पाइटी को दी है इतनी बात चैनल लाइट में कहना ये भी नहीं चाथता हिमानदारी के बाद जो मैं पहले कह चुका हूँ वो युनिवर्स्टी यारी बात को अलग रख दो वो तो मैंने आपको कह दी आपका वखील बनके ये चार-पाँच आपकी टीम बनागे विल्कुल चाहिए मने रोज चलनी गड़ जाना पड़े आपके काम के लिए जाके पूरी कोशिश करें लिए उनिवर्स्टी भी बन जाएगी तो पाणी बढ़ रहा है सारी फसल खराब हो रही है तो ये सारे काम होने वाड़े थे और ये काम मैं एक बात कहूँगा कि ये चार साल के लिए राज इनिती क्या होगी लोग आम तो रुपे लेक्शन में कुछ कास्ट बेश चले जाते हैं ये ऐसा होगा वैसा इन सारी बात तो गो एक बार छोड़े हर आदमी ने देखो अपने कैंजेट खड़े करने अच्छा बुदा कैंजेट उसका आकलन आपने करना है एक बार म बढ़ाई है सरकार में तो तब भी सांजा था पतली उनको क्या संकोच रहा इतनी ड्वल्मेंट नहीं करा पाए अलगी बहुत अच्छे आदमी बताते हैं हमारे परिवार के उनकी भाणजी हमारे घरी है पानीपस के अंदर तो जिश्वर सिंग गंगा सा मेरे को अपने ब मुझे नहीं पता और फाइन साल ये भी पच्छनी से बीजेपी की सरकार्ती उस संकोच में हो सकता है उन्होंने ज्यादा काम भी ये भी नहों बीजेपी गोवर्मेंट से चुपी साथ गयों और हलके के लोगों ने सोचा हो यार बीजेपी का हमने बढ़ाया नहीं बीजे हर चीज की होती है मुद्दे दो कई बनाए जाएंगे कोई कईगा इलाक्य की चोदर का सवाल है भाई कोई बरादरी आड़ा सवाल भी खड़ा कर देगा कोई कुछ कर देगा सारे मुद्दे बनेंगे अब इलेक्शन शुरू होगा तो सारे मुद्दे बनेंगे लेकिन ए किसी को अराना जिताना नहीं, इस बार अगर हमने जिताना है, तो बुरोद्दे के हलके के लोगों को हमने जिताना है, भई यू दो चार साल राज का जीसा ले लो, या जिस भी शब्दों में आपने समझ आंदी हो अपना सांजा ले लो, या बुरोद्दे के भाई बैन सारे वहाई अपना हाप लेलो कि हमारे हर्के से युवा को भी मोकरी मिले शिक्षा मेले स्वास्फे सुविधा मिले बड़ीया पाणी मिले खेतावे पाणी मिलेगा भालतू जो पाणी है उसकी निकास्य हो जो काम हम ले सकते तीच- मिया 허계 둘 ये सोच के ये विचार करना आपने है और विचार करोगे मैं इमानदर इसे कहता हूँ उसको राजनिती और इलेक्षन के साथ ना जोड़ना ये जंता कॉलेज की जंता युनिवर्स्टी बने इसकी लड़ाई संजेवाखिया आपका इसको कहते है न धरम का भाई लगा लो ध